हाय फ्रेंड्स, मैं ज्यो, मैं ज्योति और आपका स्वागत फिर से इस यूट्यूब चैनल में चैनल में है। और मैं जो आज आपको बताऊंगी अरबी के पत्तों का साग बनाना, आज मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखिए अरबी के पत्ते हैं, इन्हें जो है मैं इधर निकालूंगी खेत में, खेत से, और फिर मैं आपको बताती हूँ किस तरह से हमने साग को बनाना है। तो मैं इन्हें निकाल देती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है हम इस तरह से निकाल लेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं पत्तों के जो ये पीछे वाले हैं, और पत्तों को हमने अच्छे से साफ-साफ जो पत्ते हैं इसमें अब धोने हैं हमने, किसी भी बर्तन में आप धो सकते हैं इस तरह से आपने। और ख़राब जो पत्ते हैं वो आपने मतलब साइड में निकाल देना है, और छिलके निकालने हैं इसके, जिस तरह से देख रहे हैं आप सारे ही आपने इस तरह से छिलके भी निकाल लेने हैं। और अब हमने इसे धोना है, पानी डाल लेंगे अब इसमें हम। तो देखिए इस तरह से हमने धो लेना है इसे अच्छे से, बिल्कुल साफ़ कर लेना है इसे अच्छे से, और अलग बर्तन में फिर हम इसे निकाल लेंगे धोकर। तो यहाँ हम इसे निकालते जाएंगे इस तरह से, हम सारे जो पत्ते हैं वो निकाल लेंगे। आराम आराम से मतलब धोने आपने, टूटने नहीं चाहिए पत्ते वैसे। और इसमें जो है जैसे हम घोलते हैं सब्जी को, मतलब आटा वगैरह बेसन का यूज़ करते हैं, तो इसमें कुछ भी यूज़ नहीं करना है, ये घुल जाती है खुद ही, और बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही अच्छी बनती है ये खाने के लिए। इस तरह से देखिए फिर हम इसे काटेंगे। पत्तों को आप ज़्यादा बारीक भी ना काटें तो चलता है, मतलब इसमें घुल जाती है, क्योंकि ये ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं होती, किस भी हिसाब से आप काट सकते हैं। और इस तरह से आपने काटना है। देखिए देखिए इस तरह से हमने काट लिया है, मतलब जो सारी जो सब्जी थी हमारी। अब देखिए मैंने यहाँ पहले कढ़ाई बर्तन जो रख लिया था, और हमने देखिए प्याज काट लिया है, हरी मिर्च काटी है, मैंने तेल पहले ही डाल लिया था इसमें गर्म होने के लिए। अब हम इसमें जीरा डाल डाल दिया हमने एक चम्मच, एक चम्मच हम यहाँ पर मेथी का डालेंगे इस हिसाब से, और थोड़ा सा हमने हींग डाल लेना है यहाँ पर। ये देखिए ये जो हमने काटा था मैंने आपको बताया वो हमने डाल लिया है, प्याज और जो है हरी मिर्च हमारी। तो इसे जो है हमने अच्छे से मिला लेना है। थोड़ा सा प्याज जो है ब्राउन होने देना है थोड़ा थोड़ा। ये हमने हल्दी डाली है एक चम्मच, और इसमें जो है ये देखिए हमने हींग डाला, इसमें थोड़ा सा ही हींग डालना है आपने, लग जाता है। अब देखिए प्याज जो है थोड़ा ब्राउन हो चुका है, और गैस को आपने मीडियम फ्लेम में रखना है, ज़्यादा नहीं करना है। अब जो हम सब्जी को डाल लेंगे इसमें, थोड़ी सी डालेंगे अभी थोड़ी देर के लिए, मतलब देखिए ये हमने डाली है सारी, थोड़ी देर के लिए हमने ऐसी ही रखी है। अब इसे जो हम मिला लेंगे, और ये जो है घुल जाती है जल्दी और जल्दी बन भी जाती है सब्ज़ी, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे बनाने के लिए। तो देखिए हमने अच्छे से मिलाना है इसमें, इस तरह से हम अच्छे से मिलाएंगे इसमें। अब जो है देखिए थोड़ा सा पानी डाल लेंगे इसमें, एक गिलास। तो देखिए हमने मीडियम फ्लेम में रखा है गैस को और इसमें जो हमने नमक को डाल लिया है। लास्ट में हमने नमक को डालना है। अब जो है हम इसे बंद कर कर रख लेंगे पाँच मिनट के लिए। और देखिए हमने पाँच मिनट हो चुकी है यहाँ पर, और मैंने तो यहाँ जल्दी आपको वीडियो बताई है, लेकिन पाँच मिनट के लिए रखना है इसे। तो देखिए पाँच मिनट बाद हमारी सब्ज़ी जो है घुल चुकी है। ये थोड़ा थोड़ा मैश कर लेंगे, कड़छी के साथ कर सकते हैं आप किसी के जो आपने लिया है। देखिए बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है, बहुत ही अच्छी बनी है ये, बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है इसमें। और इसमें थोड़ा सा आप जो है नींबू डाल सकते हैं, क्योंकि ये गर्म होती है थोड़ी सी सब्ज़ी, तो नींबू डाल नींबू डालकर ठीक हो जाती हैं। नींबू खटास भी आ जाएगी और इसमें सब्ज़ी में, और बहुत ही अच्छी बनी है। देखिए अगर आपको मेरी वीडियो कहीं मतलब पसंद आई हो, किस कोई भी आपको स्टेप अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को। और।